Hello and welcome everyone, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों ये है ब्रदर की तरफ से आने वाला बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही successful all in one laser printer, जो कि है D C P dash B seven five zero zero D, D C P dash B seven five zero zero D. Now Brother के बारे में कई लोग आप में से जानते होंगे कि ये एक जापानीज़ ब्रांड है और ऑलमोस्ट एक सौ दस साल पुरानी ब्रांड है ये। और इनके जो बहुत ही पॉपुलर प्रोडक्ट्स हैं वो हैं कुछ laser printers, ink tank printers, label printers, scanners, सिलाई मशीन वगैरह। नाउ इस printer का मैंने Detailed Video, जब मैंने इसे एक साल पहले लिया था, उसका मैंने Detailed Video भी बनाया था, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां क्लिक करके इसके बारे में Detailed Video देख सकते हैं, कैसे इसका इंस्टॉलेशन करना है, पेपर कैसे फिट करते हैं, टोनर वगैरह कैसे इसमें इंस्टॉल करते हैं। इस वीडियो में मैं मेनली फोकस करूँगा इसके इस टोनर में। नाउ इस printer को इस्तेमाल करते हुए मुझे ऑलमोस्ट एक साल हो गए हैं, तो अब ये इसका ये इंक यानी कि टोनर ख़त्म हो गया है, तो मुझे इसे रिप्लेस करना था। तो मैंने इसका ये रिफ़िल मंगाया है B zero two one Amazon से, और इसका प्राइस मुझे पड़ा है तकरीबन नौ सौ रुपये, जबकि इसमें इसकी एम आर पी है नौ सौ चालीस रुपये। नाउ इस, इस तरह के जो प्रिंटर्स हैं D C P dash B seven five zero zero D, इनमें ख़ास बात यह है कि इसमें इस्तेमाल किया गया है टोनर कार्ट्रिज टेक्नोलॉजी। अब ये टोनर कार्ट्रिज टेक्नोलॉजी क्या है? ये जो आप देख रहे हैं छोटा सा, ये है टोनर, और ये जो देख रहे हैं ये है इसका कार्ट्रिज। नाउ जो नॉर्मल जो प्रिंटर्स होते हैं उनमें इस तरह के कार्ट्रिजेस इस्तेमाल होते हैं, इस तरह के कार्ट्रिजेस जिसमें टोनर और कार्ट्रिज इनबिल्ट होता है। तो अगर इस तरह के कार्ट्रिज में आपका इंक ख़त्म हो जाए तो या तो आपको उन्हें रिफ़िल कराकर अपने printer के साथ, उसकी लाइफ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, या फिर इस पूरे कार्ट्रिज को चेंज करना पड़ेगा, जिसकी प्राइस होती है मिनिमम फोर थाउजेंड रुपीज़। जैसे कि ये ये कार्ट्रिज मैंने तकरीबन साढ़े चार हज़ार रुपये में लिया था ओरिजिनल। नाउ अब बात करते हैं इस टोनर कार्ट्रिज टेक्नोलॉजी वाले इस टोनर की। तो ये आप देख सकते हैं, आपका जब इंक ख़त्म हो जाए तो आपको सिर्फ ये छोटा सा टोनर चेंज करना है, इसके साथ आपको कुछ भी नहीं करना है, इसे आप फिर से रीयूज़ कर सकते हैं। नाउ कई लोग बोलेंगे कि इससे मैंने रिफ़िल क्यों नहीं किया, रिफ़िल करवाने से सस्ता पड़ता, मैंने नौ सौ चालीस नौ सौ रुपये क्यों खर्च किए इस टोनर में। तो देखिए, रिफ़िल कराने में कई सारे कॉम्प्रोमाइज़ेस होते हैं। पहले तो इसका रिफ़िल भी सस्ता नहीं है, इसका रिफ़िल आपको पाँच सौ से छः सौ रुपये में होगा, जबकि इस तरह के जो कार्ट्रिज होते हैं वो थोड़े सस्ते में रिफ़िल हो जाते हैं, तकरीबन दो सौ तीन सौ रुपये में। लेकिन ये जो ब्रदर वाला टोनर है, इसे अगर आप रिफ़िल कराने जाएंगे मार्केट में तो आपको पाँच सौ से छः सौ रुपये खर्च करने पड़ेंगे, और प्रिंट कितना निकलेगा, तकरीबन पंद्रह सौ से दो हज़ार पेजेस। और रिफ़िल करके आप अपने printer की लाइफ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, उसकी वारंटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, यहाँ तक कि प्रिंट क्वालिटी भी आपको इस तरह का नहीं मिलेगा जो आपको इस ओरिजिनल टोनर के साथ मिलेगा। नाउ इस ओरिजिनल टोनर से आप कितने प्रिंट्स निकाल सकते हैं, तो वो है ऑलमोस्ट छब्बीस सौ पेजेस।
नौ सौ चालीस रुपये है, जो कि नौ सौ रुपये में मुझे मिला है और इतने में मैंने प्रिंट किया ऑलमोस्ट छब्बीस सौ पेजेस, तो कॉस्ट पड़ा है मेरा पर पेज थर्टी थ्री पैसे ओनली। तो ना केवल इसका ये टोनर कॉस्ट इफेक्टिव है, बल्कि इसका प्रिंटिंग कॉस्ट पर पेज भी बहुत सारा बहुत ही इफेक्टिव है। नाउ अब आइए मैं आपको दिखाता हूँ इसका ये टोनर किस तरह से इंस्टॉल करते हैं और उसके बाद फिर बात करते हैं। नाउ इसका टोनर चेंज करने के लिए हमें इसे इस तरह से ओपन करना होगा और यहाँ से इसके कार्ट्रिज को इस तरह से निकालेंगे। ये देखिए, ये है इसका कार्ट्रिज और इसके हम इस टोनर को निकालने के लिए जस्ट हमें इसे लीवर को प्रेस करना है और इसे बाहर निकाल लेना है कुछ इस तरह से। और उसके बाद हम ये नया वाला टोनर लेते हैं और उसे यहाँ जस्ट इस तरह से हम इंसर्ट करेंगे और इसे इस तरह से पुश कर देंगे नीचे और फिर इस कार्ट्रिज को सीधा अंदर पुश करेंगे और इसे हम बंद करेंगे। और अब मैं आपको इसका एक कॉपी करके दिखाता हूँ इस printer से। ये आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी। तो देखा आपने, इसका टोनर और कार्ट्रिज इंस्टॉल करना बहुत ही ईजी है। नाउ मैं फिर से आपको यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके पास ये printer है और आपको ये आपका इंक ख़त्म हो गया है तो उसे रिफ़िल ना कराएं टोनर को। अगर नौ सौ चालीस रुपये में आपको ये टोनर मिल रहा है और रिफ़िल करने पर या फिर डुप्लीकेट प्रोडक्ट्स लेने पर आपको छः सौ रुपये, पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये तक खर्च करने पड़ रहे हैं, तो क्यों ना हम लोग ओरिजिनल टोनर ही इस्तेमाल करें। ना दोस्तों, अगर आपके कुछ सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। आशा करता हूँ आपको ये printer और ये वीडियो पसंद आया। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करें और इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। नमस्कार एंड कीप लर्निंग।